Hello friends, welcome back to my youtube channel lets learn PSIR. So friends, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे, बहुत ही मस्त होंगे और काफ़ी बेहतरीन तरीके से अपने पढ़ाई को कंटिन्यू कर रहे होंगे। सो फ्रेंड्स, हम लोगों ने स्टार्ट किया था Thomas Hobbes को पढ़ना, उनके बारे में समझना, जिसमें कि हम लोगों ने अभी तक उनके biography के साथ साथ उनके role of scientific method in politics and state and state of nature के कॉन्सेप्ट को काफ़ी अच्छे तरीके से कवर कर लिया। और आज हम लोग करने जा रहे हैं उनके one of the best concept, one of the best theory on Utilitarianism. So friends, be energetic and let's get started. तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हम लोग Thomas Hobbes on Utilitarianism को समझना उनके दिए गए एक प्यारे से कोट के साथ। Force and fraud are in war the two cardinal virtues. Friends, ये जो कोट आप देख रहे हैं ये Thomas Hobbes के बुक द लेवियाथन से लिया गया है, जिसके माध्यम से वो बताना चाह रहे हैं, इस कोट के माध्यम से बेसिकली Thomas Hobbes ये कहना चाह रहे हैं कि किसी भी वॉर में यानी कि किसी भी युद्ध में जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कोई भी चीज, वो ये होता है फोर्स एंड फ्रॉड। ठीक है, ये फोर्स एंड फ्रॉड दो कार्डिनल वर्चूज है किस चीज का, वॉर का। और इसके पीछे वो क्या आर्गुमेंट देते हैं, तो वो ये कहते हैं कि देखिए जो फोर्स होता है यानी कि जो बल होता है, शक्ति होता है, वो किसी भी फोर्स को यानी कि किसी भी पार्टी को जो उसमें पार्टिसिपेट किया वॉर में, उसको वो काफी ज्यादा सामर्थ्य बनाता है, काफी ज्यादा वो उसे वो स्ट्रोंग बनाता है। अगर उसके पास बहुत ही हाई अमाउंट में, बहुत ही हाईली उसके पास पावर होगा, ठीक है, किस चीज के लिए, मतलब आपको अपोज करने के लिए, आपको वॉर में बने रहने के लिए, ठीक है। तो ये क्या करेगा कि आपको सामर्थ्य देगा, आपको ये मोटिवेशन देगा, आपके मोरल को ये काफी हाई रखेगा जब आपके पास बहुत ही स्ट्रॉन्ग फोर्स होगा। साथ ही साथ वो क्या कहते हैं कि आपके पास फ्रॉड करने का यानी कि आपको कॉन्स्पिरेसी करने का, षड्यंत्र रचने का भी क्षमता आपके अंदर उतना ही होना चाहिए, ठीक है। इससे क्या होगा, मान लीजिए आप किसी के साथ फ्रॉड करते हो, ठीक है, तो ये आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड को बढ़ाता है, आपके चालाकी को ही और ज्यादा इनहेंस करता है। ऐसा क्यों होगा, देखिए जब आप किसी के साथ फ्रॉड करते हो तो आपके मन में हमेशा ये बना रहता है कहीं ना कहीं कि आप कहीं पकड़े ना जाओ, आपके बारे में उसे कहीं पता ना चल जाए। तो इससे क्या होगा ना कि उनका जो प्रेजेंस ऑफ माइंड है वो काफी ज्यादा मतलब कि बना हुआ रहता है, ठीक है, काफी ज्यादा वो प्रेजेंट रहता है। और साथ ही साथ क्या होता है कि वो क-, मतलब लोग उस टाइम काफी सतर्क हो जाते हैं। और इसीलिए क्या होता है कि मतलब Thomas Hobbes बेसिकली ये कहना चाह रहे हैं कि वॉर में क्या होता है कि आपको फोर्स स्ट्रांग बनाएगा, आपके मोरल को हाई रखेगा, और साथ ही साथ जो फ्रॉड होता है, जो फ्रॉड करने की जो क्षमता होती है, कॉन्स्पिरेसी करने की जो क्षमता होती है, ये आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड को बढ़ाएगा, आपकी जो सतर्क रहने की क्षमता है, आपकी सतर्कता को ये और ज्यादा इन्हेंस करेगा। और जब ये दोनों क्वालिटीज आपके पास होंगे तो आप किसी भी वॉर को इजिली सक्सीड कर जाओगे, कोई भी वॉर को आप इजिली जीत सकते हो। Getting it? और इसीलिए Thomas Hobbes क्या कहते हैं कि किसी भी वॉर को जीतने के लिए आपके पास फोर्स एंड फ्रॉड ये दोनों एक कार्डिनल वर्चूज होते हैं, और इसी वर्चूज के तहत आप क्या करोगे, किसी भी वॉर को आप बहुत ही इजी तरीके से जीत सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। और जैसा कि हम लोगों को पता है कि हम लोग अभी कवर कर रहे हैं Thomas Hobbes के सीरीज को, जिसमें कि हम लोगों ने अभी तक उनके तीन पार्ट ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें कि हम लोगों ने उनके फर्स्ट पार्ट में उनके इंट्रोडक्शन आने की जो उनके biography पे बेस्ड था, हम लोगों ने उनके biography को काफी अच्छे तरीके से काफी डिटेल में समझा।
और जो उनका सेकंड पार्ट था जिसमें कि हम लोगों ने देखा कि role of scientific method in politics के बारे में वो क्या कहते हैं। फिर हम लोगों ने देखा कि Thomas Hobbes state और state of nature के बारे में क्या बताना चाहते थे, ठीक है। हम लोगों ने इस चीज़ को काफ़ी अच्छे तरीके से कवर कर लिया और ये सारे वीडियोस चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है। अगर आप लोगों ने इन वीडियोस को अभी तक नहीं देखा, जाकर के पहले आप लोग पिछले वीडियोस को देख ले ताकि आप लोग को ये वीडियो और आने वाले सारे वीडियो समझने में और भी ज़्यादा आसानी हो और सारे डॉट्स को आप लोग इजीली कनेक्ट कर पाओगे। आज के वीडियो में फ्रेंड हम लोग समझने वाले हैं कि Thomas Hobbes Utilitarianism के बारे में बेसिकली क्या कहना चाहते हैं, ठीक है। और फिर आने वाले वीडियोस में हम लोग देखेंगे कि Thomas Hobbes ह्यूमन नेचर के बारे में, सोशल कॉन्ट्रैक्ट के बारे में, सॉवरेनिटी के बारे में, लिबर्टी के बारे में क्या कहते हैं। फिर हम लोग देखेंगे कि वो इंडिविजुअलिज्म से एब्सोल्यूटिज्म के सफर में कैसे उनका जो पार्टीशन था, कैसा उनका रोल था, उस चीज़ को हम लोग देखेंगे। फिर हम लोग देखेंगे लास्ट में कि इनके कॉन्सेप्ट को, इनकी थ्योरीज को क्यों क्रिटिसाइज किया गया अलग अलग स्कॉलर के द्वारा, अलग अलग आर्ग्यूमेंट के साथ। Got it? चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं Thomas Hobbes के कॉन्सेप्ट को समझना कि आखिर वो क्या कहना चाह रहे हैं, Utilitarianism के माध्यम से, वो थ्योरी के माध्यम से वो क्या बताना चाह रहे हैं। तो देखिए पहले हम लोग को समझना पड़ेगा कि आखिर ये होता क्या है, ठीक है। ये टर्म जो है यहाँ पे लिखा हुआ Utilitarianism, ये इसका मतलब क्या होता है। तो देखिए फ्रेंड्स इसका मतलब क्या होता है, ये सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट है, एक टर्म है जो ये बताता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, Utilitarianism is a theory which favors action that foster happiness or pleasure and opposes actions that cause unhappiness or harm or pain. इसका सिंपल सा अर्थ होता है कि देखिए जो मतलब कि ह्यूमन बींग्स होते हैं वो हमेशा प्लेजर सीकिंग होते हैं, ठीक है। वो हमेशा खुशी चाहते हैं, वो हमेशा प्लेजर चाहते हैं और इसीलिए जो भी जो भी चीज़ हो सकता है, जो भी उनको हैप्पीनेस देगा, जो भी उसको प्लेजर देगा, वो हमेशा उसके तरफ वो अट्रैक्ट होगा, ठीक है। वो हमेशा हैप्पीनेस चाहता है, लेकिन जो उसको मतलब कि हार्म करेगा या अनहैप्पी करेगा, जो उसको दुख देगा, दर्द देगा, पेन देगा, ठीक है, वो उससे हमेशा वो अपोज जाना चाहता है, उसको हमेशा वो अपोज करता है, उससे हमेशा वो दूर रहना चाहता है, ठीक है। और ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट किसका है, तो ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है Utilitarianism का मतलब, ठीक है। जो एक कॉन्सेप्ट है फ्रेंड्स, ये इनका जो फाउंडेशन है वो Thomas Hobbes ने रखा था, लेकिन इनका जो डिटेल था उन्होंने पहली बार डिटेल एक्सप्लेनेशन जेरेमी बेंथम ने बताया था। इसीलिए जेरेमी बेंथम को फादर ऑफ Utilitarianism भी बोला जाता है, जिसको हम लोग आखिर डिटेल में समझेंगे जब हम लोग उनके कॉन्सेप्ट को कवर करेंगे। Thomas Hobbes बेसिकली देखिए ये इस कॉन्सेप्ट के माध्यम से ह्यूमन नेचर को टारगेट करना चाह रहे हैं कि देखिए ह्यूमन मतलब जो ह्यूमन का जो नेचर होता है, ठीक है, वो किस तरीके से इस चीज़ से प्रभावित होता है, कैसे ये इम्पैक्ट करता है ह्यूमन नेचर को। क्योंकि देखिए जो Thomas Hobbes है ना, उनका ये मानना है, उनका ये बिलीव है कि जो state of nature है, ठीक है, हम लोगों ने पिछले वीडियोस में समझा काफी डिटेल में कि state of nature क्या होता है। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा तो जाकर के पहले आप लोग पिछले वीडियोस को देख लें ताकि आप लोग को ये समझने में आसानी हो। तो फ्रेंड्स देखिए जो Thomas Hobbes है वो ये बिलीव कर रही है, वो ये मान के चल रहे हैं कि जो state of nature होता है वहाँ पे हर एक इंडिविजुअल, ठीक है, जितने भी वहाँ पे ह्यूमन बींग्स है वो काफी ज्यादा वो मोटिवेटेड है, काफी ज्यादा वो सेल्फ इंटरेस्ट है, ठीक है, किस चीज के लिए, तो खुद के लाइफ को प्रिजर्व करने के लिए। state of nature में क्या होता है, देखिए जो नेचुरल लेवल मतलब क्या होता है, जो सबसे ताकतवर रहेगा वो हमेशा आगे बढ़ेगा, ठीक है। वहाँ पे क्या होता है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस चलता है, ठीक है, माइट इज द राइट का वहाँ पे प्रिंसिपल चलता है। हम लोग यूँ कह लें कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट होता है किसमें, state of nature में। जो वहाँ पे जितने लॉन्ग टर्म तक सर्वाइव कर पाएगा वो उतना ही अपने लाइफ को वो प्रिजर्व कर सकता है, ठीक है। और उस टाइम वहाँ पे क्या होता है कि state of nature में सभी लोग सेल्फ इंटरेस्टेड यानी कि सेल्फ सेंटर होते थे। अब मतलब कि अब जितने भी वहाँ पे उन लोग एक्ट होता था, जितना भी उन लोगों का कंडक्ट होता था, वो सारा मोटिवेशन उन लोग का खुद के लाइफ को प्रिजर्व करने के लिए होता था। और यही क्वालिटी दिखाता है कि जो लोग हैं ना वो काफी ज्यादा मतलब प्लेजर सीकिंग लोग हैं, ठीक है, वो काफी ज्यादा वो Utilitarianism मतलब कि नेचर के लोग हैं। लेकिन साथ ही साथ जो देखिए जो Thomas Hobbes का जो कॉन्सेप्ट है वो मतलब इंडिविजुअल के इंटरेस्ट के साथ साथ ये ओवरऑल मतलब पूरे सोसाइटी के डेवलपमेंट के, पूरे सोसाइटी के हैप्पीनेस के बारे में भी सोच रहे हैं, ठीक है। ये ग्रेटर गुड के बारे में सोचते हैं। देखिए इनका जो कॉन्सेप्ट है ना Utilitarianism का, ये मतलब कि सिर्फ इंडिविजुअल तक ही सीमित नहीं है। ये चाहते हैं क्या कि जो इनका जो कॉन्सेप्ट है वो पूरे सोसाइटी में ही मतलब काफी बड़े लेवल पे मतलब कि इम्प्लीमेंट हो सके, ठीक है, और पूरे सोसाइटी में ही हैप्पीनेस ला सके। और जब हम लोग क्या करेंगे, जब हम लोग इस कॉन्सेप्ट को पूरे सोसाइटी लेवल पे इम्प्लीमेंट करना चाहेंगे, ठीक है, तो ये क्या होगा कि इससे सोसाइटल वेलबींग होगा, पूरे सोसाइटी का डेवलपमेंट होगा, पूरे सोसाइटी का वेलफेयर होगा। तो देखिए जब पूरे सोसाइटी का वेलफेयर होगा तो ऑब्वियस सी बात है कि वहाँ पे रहने वाले हर एक इंडिविजुअल का भी डेवलपमेंट होगा ही होगा, ठीक है। तो यही यहाँ पे क्या कहना चाह रहे हैं कि हम लोगों को एक ग्रेटर लेवल पे, ठीक है, हम लोग को एक ग्रेटर लेवल पे सोचना चाहिए कि हम लोग इस कॉन्सेप्ट को कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं पूरे सोसाइटी के लेवल पे। ये इसका मेन कंसर्न था किसका, Thomas Hobbes का, कि देखिए हम लोग को ओवरऑल जो हैप्पीनेस है वो पूरे स्टेट के लेवल पे हम लोग को सोचना है, ठीक है, ताकि क्या होगा कि हम लोग काफी वेल तरीके से, काफी वेल मैनेज क्या कर सकते हैं, हम लोग इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं कहाँ पे, सोसाइटी में, ठीक है। और इससे क्या होगा कि हर किसी का जो हैप्पीनेस है उसको हम लोग मैक्सिमाइज कर सकते हैं, हम लोग उसको बढ़ा सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये कब पॉसिबल है, तो ये तभी पॉसिबल है जब वहाँ पे किसी भी सोसाइटी में, किसी भी समाज में वेल ऑर्डर तरीके से सारी चीज़ का फंक्शन हो रहा हो, ठीक है। वहाँ पे हर एक लोगों के पास कुछ ना कुछ अथॉरिटी हो, वहाँ पे राइट टू लाइफ हो, ठीक है, उन लोगों के पास अपना लाइफ को प्रिजर्व करने का क्षमता हो, तभी वहाँ पे ये पॉसिबल है कि आप किसी के लाइफ को और भी ज़्यादा अच्छा बना सकते हो, किसी के लाइफ को और भी ज़्यादा आप वेलफेयर के रास्ते पे लेकर के जा सकते हो और ओवरऑल आप पूरे सोसाइटी का ही हैप्पीनेस को मैक्सिमाइज करने का कोशिश कर सकते हैं। ये तभी पॉसिबल है जब वहाँ पे सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा स्टेबिलिटी हो, वहाँ पे पूरे गवर्नमेंट जो काफ़ी स्मूथली रन कर रहा हो, ठीक है, काफ़ी वेल मैनर तरीके से, काफ़ी वेल ऑर्डर तरीके से सारी फंक्शंस चल रहे हो। और ये संभव कब होगा, तो देखिए Hobbes इसके पीछे का क्या आर्गुमेंट देते हैं, तो Hobbes ये कहते हैं कि देखिए to attain pleasure individuals give up certain freedoms to a central authority in exchange for security and order, ठीक है। यहाँ पे Hobbes क्या कहना चाह रहे हैं, तो देखिए बेसिकली वो ये समझाना चाह रहे हैं कि ये तभी संभव है, ऐसा सोसाइटी, ऐसा समाज हम लोगों को तभी मिलेगा।
देखिए लोग वो मानते हैं कि इंडिविजुअल को, हर एक इंडिविजुअल को प्लेजर पसंद है, खुशी पसंद है, उन लोगों को खुशियाँ चाहिए, लेकिन इसके लिए संभवतः आपको ये करना पड़ेगा कि आपको कुछ फ्रीडम को त्यागना ही पड़ेगा, ठीक है। जैसे आप किसी के राइट टू लाइफ को हनन नहीं कर सकते हैं, ऐसा मतलब बहुत सारा जो फ्रीडम है वो आपको छोड़ना पड़ेगा। और ये छोड़ करके आप किसको देंगे, तो किसी सेंट्रल अथॉरिटी को देंगे। सेंट्रल अथॉरिटी कौन होगा, तो वो बेसिकली एक स्टेट होगा, एक सोसाइटी होगा, एक समाज होगा, जिसके पास एब्सोल्यूट पावर होगा कि वो सभी लोगों के पावर को एक इकट्ठा रख करके अपने पास रख सके, ताकि लोग क्या होगा, मान लीजिए हम लोग अपना पावर किसी को दे देंगे, दूसरा लोग किसी अपना पावर किसी और को दे देगा, तो इससे क्या होगा कि अगर सबका पावर किसी एक के पास रहेगा तो कोई भी कि-, मतलब किसी अदर पर्सन के साथ गलत करने के बारे में नहीं सोचेगा कभी भी, ठीक है। और इससे क्या होगा कि मान लीजिए किसी एक के पास पावर होगा तो वो अपने तरीके से पूरे सोसाइटी में क्या होगा कि वो सबको लाइफ के सिक्योरिटी प्रोवाइड करवा सकता है, पूरे सोसाइटी में एक अच्छे तरीके से वेल ऑर्डर तरीके से क्या होगा वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन कर सकता है। इसीलिए Thomas Hobbes एक सेंट्रल स्ट्रॉन्ग मतलब कि एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रल अथॉरिटी का बात करते थे कि हम लोगों को एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रल अथॉरिटी चाहिए और इसका रोल कौन प्ले करेगा, तो इसका रोल एक सोसाइटी, एक समाज, एक स्टेट ही प्ले कर सकता है, जिसके पास एब्सोल्यूट पावर होगा, ठीक है। और वो ही सबके लाइफ को प्रिजर्व करेगा, वो सबके लाइफ के सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाएगा कि तुम्हारा लाइफ कोई नहीं ले सकता है, तुम्हारा लाइफ स्टेट के पास है, ठीक है, तुम्हारा लाइफ को इनफैक्ट स्टेट भी नहीं ले सकता है जब तक कि मतलब कि देखिए जो Thomas Hobbes है वो नेचुरल लॉ पे भी बिलीव करते थे, जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियोस में देखा। और नेचुरल लॉ क्या कहता है कि जो लाइफ है वो गॉड का दिया हुआ है, ठीक है, और आपको छीनने का कोई भी अधिकार नहीं है, स्टेट के पास कोई भी सोर्स नहीं होता है किसी के लाइफ को लेने का या देने का, ठीक है। ये तभी संभव है जब प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ के तहत आपको अगर ऐसा कोई अलाउ करता है कि इस तरीके से मतलब इसका इस, मतलब कि इस, इस पॉइंट पे आप किसी के लाइफ को ले सकते हो, यानी कि एक तरह से प्यूनिटिव पावर की तरफ से किसी के पनिशमेंट के तौर पे आप किसी का लाइफ को ले रहे हो, जो भी वो भी प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ आपको अलाउ करता है तो ही, अदरवाइज आप किसी के लाइफ को छीन नहीं सकते हो। गेटिंग it? तो फ्रेंड्स ये कैसे संभव होगा, चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और इसे और डिटेल में समझते हैं कि और ये कैसे पॉसिबल होगा और किन-किन मतलब कि इंस्ट्रूमेंट के थ्रू किन-किन मतलब पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करने के बाद ही हम लोगों को पॉसिबिलिटी होगा कि स्टेट में इस तरीके का इंप्लीमेंट हो सकता है। चलिए हम लोग इसे और भी डिटेल में समझते हैं। तो देखिए जो Thomas Hobbes है ना, वो एक सेंट्रल अथॉरिटी का लिए मतलब काफी ज्यादा वो इसलिए सपोर्ट कर रहे हैं, इसलिए वो प्रमोट कर रहे हैं क्योंकि उनका मानना है कि अगर मान लीजिए किसी स्टेट में, किसी समाज में, किसी मतलब कि सोसाइटी में क्या होगा कि अगर एक सेंट्रल अथॉरिटी रहेगा, ठीक है, एक एब्सोल्यूट एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रल अथॉरिटी रहेगा, तो उससे क्या होगा कि वो मतलब बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट को प्रिवेंट कर सकता है, ठीक है, क्योंकि सबका पावर उसके पास है, सबको उसे पावर दे करके रखा है, और वो पावर कैसी मतलब कि ऐसे ही नहीं दिया गया उसे, बहुत ही रीजन के साथ, डायलेक्टिक्स एंड डेलिब्रेशन के साथ दिया गया है उसे, ठीक है, बहुत ही तर्क वितर्क करने के बाद उसे अपना सारा पावर दिया गया है, ठीक है। और इसीलिए जब ऐसा कोई सेंट्रल अथॉरिटी होगा तो उसे क्या होगा कि वो सारे कॉन्फ्लिक्ट को, सारे केओस को, सारे सोशल ऑर्डर को वो मेंटेन करके रख सकता है, हर किसी के लाइफ को वो प्रिवेंट कर सकता है, ठीक है। और जो सबसे मेन गोल होता है किसका, जो Utilitarianism का सबसे मेन गोल होता है वो होता है मिनिमाइजिंग सफरिंग, ठीक है। किसी का जो सफरिंग है, किसी का जो तकलीफ है उसको कम कर सके, जितना कम कर सकता है उसको उतना कम करेगा कौन, स्टेट, ठीक है। और साथ ही साथ उसको बढ़ाएगा क्या, हैप्पीनेस। क्योंकि मान लीजिए अगर ऐसा समाज में आप रह रहे हैं जहाँ पे बिल्कुल भी केओस नहीं है, बहुत ही शांति है, बहुत ही मतलब पीस एंड प्रॉस्पेरिटी वहाँ पे है, तो ऑब्वियस बात है कि लोग वहाँ पे खुश रहेंगे, हैप्पी रहेंगे, ठीक है। तो ये कब संभव है, जब वहाँ पे कोई सेंट्रल अथॉरिटी होगा। तो इसीलिए वो काफी ज्यादा प्रमोट कर रहे हैं Thomas Hobbes, इस चीज पे एम्फेसाइज कर रहे हैं कि देखिए हम लोगों को सेंट्रल अथॉरिटी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा ये मतलब कि एक तरह से बोल सकते हैं कि वो टाइम का नीड है, ठीक है। हम लोग को चाहिए एक ऐसा स्टेट, एक ऐसा सेंट्रल अथॉरिटी चाहिए जो हम लोग के मतलब कि सफरिंग को, हमारे पेन को कम कर सकता है और हमारे खुशी को बढ़ा सकता है। और यही कॉन्सेप्ट किसका होता है, यही कॉन्सेप्ट एक नेचर होता है किसका, ह्यूमन बींग्स के Utilitarianism का, ठीक है। क्योंकि देखिए मतलब केओटिक सिचुएशन रहेगा अगर समाज में, अगर वहाँ पे मतलब अगर वहाँ पे सिचुएशन बहुत ही खराब रहेगा, ठीक है, वहाँ पे मतलब कि अगर वॉर वाला सिचुएशन रहेगा, काफ़ी ज़्यादा केओटिक सिचुएशन रहेगा, तो उससे किसी का भी बेनिफिट नहीं होने वाला है। वॉर में हमेशा हमेशा किसी न किसी का लॉस ही होता है, किसी का कम होता है, किसी का ज़्यादा होता है, ठीक है। अगर किसी स्टेट के बीच में या किसी लोगों के बीच में अगर युद्ध होता है तो युद्ध में कोई नहीं जीतता है, हर कोई हारता है, कोई थोड़ा कम हारता है, कोई थोड़ा अधिक हारता है, लेकिन हारता दोनों ही है, ठीक है, किसी का भी बेनिफिट नहीं होता है। वही यहाँ पे Thomas Hobbes कहना चाह रहे हैं कि हम लोगों को वॉर से बचना चाहिए। और वॉर से कौन बचाएगा, तो तभी बचाएगा जब हम लोगों को state of nature से निकल करके हम लोग सेंट्रल अथॉरिटी को इस्टेब्लिश करेंगे। और यही कॉन्सेप्ट किसका है, तो यही कॉन्सेप्ट मतलब सबसे इंपॉर्टेंट गोल किसका है, तो सबसे इंपॉर्टेंट गोल यही है Utilitarianism का, ठीक है। क्योंकि देखिए जो यूटिलिटेरियन का नेचर होता है वो क्या होता है, वो किसी के मतलब खुशी को बढ़ाना चाहता है, किसी के सफरिंग को कम करना चाहता है, ठीक है। तो ये कब संभव होगा Hobbes के अकॉर्डिंग, तो वो तभी संभव होगा जब यहाँ पे एक स्टेबल सोसाइटी रहेगा, ठीक है। इसीलिए Thomas Hobbes इस चीज़ को ज़्यादा वो प्रमोट करते हैं, ठीक है, कि आपको एक स्टेबल सोसाइटी स्टैब्लिश करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। और ये क्या करेगा कि वहाँ पे वो ओवरऑल हैप्पीनेस लाएगा पूरे समाज में, और समाज में रहने वाले हर एक इंडिविजुअल, हर एक मेंबर के लाइफ में खुशियाँ आएगी। कब, जब वहाँ पे एक सब समाज यानी कि एक सिविलाइज सोसाइटी का फॉर्मेशन होगा, इस सिविलाइज सोसाइटी का डेवलपमेंट होगा। और इसीलिए फ्रेंड्स हम लोग ये भी समझ सकते हैं कि जो Thomas Hobbes का जो कॉन्सेप्ट है सॉवरेन अथॉरिटी को लेकर के, ठीक है, वो ये दथा, मतलब कि ये दर्शाता है, ये दिखाता है कि जो उनका जो कॉन्सेप्ट है वो बेसिकली इस चीज़ पे बेस्ड है कि वो यूटिलिटेरियन मैकेनिज्म पे मतलब इंश्योर करता है, ठीक है, वो इस चीज़ को इंश्योर करता है कि वो क्या होगा, इससे एक ग्रेटेस्ट गुड मिलेगा, किसके लिए, तो एक ग्रेटेस्ट नंबर के लिए, मतलब कि बहुत ही बड़े पैमाने पे बहुत ही अच्छा चेंज लाया जा सकता है, बहुत ही बड़ा बदलाव लाया जा सकता है। किसके माध्यम से, तो यूटिलिटेरियन मैकेनिज्म के माध्यम से लाया जाता है। और ये कब संभव है, तो वहाँ पे जब सॉवरेन अथॉरिटी होगा। सॉवरेन अथॉरिटी किसके पास होगा, तो वो एक सेंट्रल अथॉरिटी, एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रल अथॉरिटी के पास होगा, जिसके पास सारा निर्णय होगा, लेने का क्षमता होगा, ठीक है, वो सॉवरेन होगा, वो किसी भी लॉ मेकिंग का क्षमता रखता होगा, वो किसी भी लॉ को, किसी भी नॉर्म्स रूल रेगुलेशन को वो बना सकता है और साथ ही साथ उसे वो इम्प्लीमेंट भी कर सकता है, ठीक है। और साथ ही साथ उसके पास वो प्यूनिटी पावर भी होगा, पनिशमेंट पावर भी होगा, अगर वो किसी और के मतलब कि राइट्स को हनन करता है, ठीक है, किसी और के राइट्स को वो अगर नुकसान पहुंचाता है तब भी उसके पास प्यूनिटिव पावर होगा, पनिशमेंट देने का पावर होगा। और ये सारे प्रोसेस से क्या होगा, तो ये सारे प्रोसेस से सोसाइटी मतलब कि जो सोशल यूटिलिटी है उसको प्रमोट करेगा और साथ ही साथ उनका जो सोसाइटी का जो हैप्पीनेस है वो हमेशा ग्रो करेगा, वहाँ पर जो वेलफेयर होगा वो हमेशा ग्रो करेगा, वहाँ पे हमेशा वेलफेयर वाला मेंटेन रहेगा, स्टेट में हमेशा स्टेबिलिटी बना हुआ रहेगा, एक वेल ऑर्डर तरीके से वहाँ पे गवर्नमेंट चलेगी, एक काफ़ी स्मूथली वहाँ पे गवर्नमेंट रन करेगा और जो स्टेट है वो वेलफेयर के रास्ते पे बढ़ेगा। गेटिंग इट? तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि Thomas Hobbes इसके बारे में और क्या-क्या बातें वो कहते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, जो Thomas Hobbes का जो कॉन्सेप्ट है Utilitarianism का, ठीक है, उसका जो सबसे बड़ा एम है, सबसे जो उसका मतलब कि मेन गोल है वो ये है कि मतलब देखिए वो सारे कॉन्सिक्वेंसेस को, यानी कि जो जितने भी कारक हैं नेगेटिव का, ठीक है, नेगेटिव लाइफ को इम्प्लीमेंट मतलब कि स्टेट में जितने भी नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज है, ठीक है, जो इस चीज़ को प्रमोट करता है, किस चीज़ को आने की वायलेंस को, डिसऑर्डर को, इस चीज़ को प्रमोट करता है, उसको वो कम करना चाहता है। जो जो कॉन्सेप्ट किसका है, Thomas Hobbes का, ये इसका मेन गोल है। उनका one of the main aim, one of the main goal ये है कि वो हर किसी के पेन को मिनिमाइज कर सके, हमेशा कम कर सके, उनके सफरिंग को कम कर सके, ठीक है। जो सोसाइटी में अनहैप्पीनेस है उसको वो बहुत ही मतलब कि बहुत ही अच्छे तरीके से उसे वो रिड्यूस कर सके और सभी लोगों के लाइफ में एक अच्छा इम्पैक्ट ला सके, एक अच्छा लाइफ दे सके उन लोगों को, ठीक है, उनके लाइफ को सिक्योर कर सके, प्रोटेक्ट कर सके। और ये तभी संभव होगा जब वहाँ पे सोसाइटी होगा एक वेल मैन तरीके से, मतलब कि एक वेल ऑर्डर तरीके से वहाँ पे सोसाइटी रन कर रहा होगा, एक अच्छे तरीके से वहाँ पे गवर्नमेंट का फॉर्मेशन हो रहा होगा और गवर्नमेंट काफी स्मूथली वहाँ पे रन कर रहा होगा, तभी ये संभव होगा। और यही कॉन्सेप्ट क्या कहता है, जो Utilitarianism का कॉन्सेप्ट है वो भी यही कहता है और थॉमस के अकॉर्डिंग भी वही बात कहता है वो। लेकिन फिर देखिए जब हम लोग जब आगे पढ़ेंगे Thomas Hobbes का जो कॉन्सेप्ट है, ठीक है, और साथ ही साथ जो जेरेमी बेंथम का कॉन्सेप्ट है, वो लोगों का जो कॉन्सेप्ट है Utilitarianism का, उसमें काफी डिफरेंसेस हम लोग को देखने को मिलता है, ठीक है। देखिए जो Thomas Hobbes है ना, वो बेसिकली इस चीज को इवेलुएट करते हैं, वो इस चीज के एक्शन को इवेलुएट करते हैं कि वो मतलब किसी भी सिंगल कॉन्सिक्वेंसेस को, यानी कि सिंगल कारक को, सिंगल कॉज को वो डायरेक्टली मतलब कि नहीं बताते, ठीक है, उसके बारे में नहीं बताते हैं। किसी हम लोग इंडिविजुअल नेगेटिव इंपैक्ट से मतलब कि एक सिंगल नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस से हम लोग कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, उसे कैसे प्रिवेंशन हम लोग रख सकते हैं, ये उसके बारे में बहुत ही कम बात करते हैं। वो जनरली इस बारे में फोकस करते हैं, वो इस चीज़ पे फोकस करते हैं कि हम लोग ओवरऑल कैसे इंपैक्ट ला सकें सोसाइटी पे, उनका मेन फोकस इस चीज़ पे रहता है। जबकि जो जेरेमी बेंथम है उनका हम लोग कॉन्सेप्ट देखेंगे कि वो बेसिकली वो हर एक इंडिविजुअल के बारे में बात करते हैं कि हम लोग हर एक इंडिविजुअल के लाइफ में कैसे चेंजेस ला सकते हैं। जबकि जो Thomas Hobbes है वो बेसिकली मतलब किसी एक सिंगल नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस के बारे में वो बात ही नहीं करते हैं कि हम लोग किसी सिंगल चीज के बारे में बात करके कि हम लोग किसी सिंगल चीज में कैसे चेंज ला सकते हैं, किसी इंडिविजुअल के लाइफ में कैसे हम लोग चेंज ला सकते हैं, वो उसके बारे में बहुत ही कम बात करते हैं। वो मेनली इस चीज़ पे फोकस करते हैं कि हम लोग मतलब एक अच्छे तरीके से, एक वेल मैन तरीके से हम लोग कैसे पूरे ग्रेटर लेवल यानी कि पूरे सोसाइटी लेवल पर, पूरे सोसाइटी के लेवल पे चेंज ला सकते हैं।
और इसीलिए हम लोग आगे ये देखें कि इस सारे प्रॉब्लम से, ये सारे कॉज एंड इफेक्ट से दूर निकलने के लिए, ठीक है, ये सारे कॉज से मतलब इसका वे फॉरवर्ड पाने के लिए Thomas Hobbes एक बहुत ही बड़ा, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट देते हैं, जिसे वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के नाम से बताते हैं, ठीक है, कि हम लोगों को ये सारे चीज़ों से ओवरकम करने के लिए, ये सारी चीज़ों से हम लोगों को कॉप आउट करने के लिए एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट करने की हम लोगों की आवश्यकता है। और ये कब होगा, तो बाय एस्टेब्लिशिंग ये स्टेबल सोशल ऑर्डर, ठीक है। तो इससे क्या होगा फ्रेंड्स, तो देखिए ये कंट्रीब्यूट करेगा किस चीज में, तो ये कलेक्टिव वेलबींग ऑफ सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करेगा, जिससे कि ओवरऑल पूरी कम्युनिटी का, पूरे सोसाइटी का, पूरे समाज का ही वेलफेयर होगा। और जब पूरे समाज का वेलफेयर होगा, पूरे स्टेट का वेलफेयर होगा, तो ऑब्वियस सी बात है कि स्टेट में रहने वाले हर एक इंडिविजुअल के साथ भी वेलफेयर ही होगा, ठीक है। अगर हम लोग पूरे समाज में एक अच्छा बदलाव लाना चाहेंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि वो हर एक इंडिविजुअल से ही आएगा, और अगर पूरा समाज में बदलाव आता है तो हर एक इंडिविजुअल के लाइफ में ऑटोमेटिकली वो बदलाव आएगा ही आएगा, ठीक है। और इसीलिए Thomas Hobbes क्या कहते हैं कि हम लोग को ये सब सारे चीज़ों से कॉप आउट करने के लिए हम लोग को सोशल कॉन्ट्रैक्ट करने की आवश्यकता है, जिसे हम लोग आगे आने वाले वीडियोज़ में काफ़ी डिटेल में समझने वाले हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको आज का वीडियो काफ़ी पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, और अब आप चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाले सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू, बाय बाय।